नागपुरी में ह्रस्व स्वर या संधि स्वरों की संख्या कितनी होती है? तो ये जो होती है ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका 3, यानी कि ह्रस्व स्वर की संख्या कितनी होती है? 3 होती है। और ये आपको कमेंट सेक्शन में करना है। तो दोस्तों आपका स्वागत है ad Jharkhand classes में, और आज हम स्टार्ट किए हैं nagpuri practice set 4। और अभी तक आप लोगों ने नहीं देखा है नागपुरी लोक साहित्य, नागपुरी लोक संगीत का वन लाइनर और mcq, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। सारा क्लास करा दिया गया है cgl का और jpsc 12th level, 10th level सभी एग्जामों के लिए जो nagpuri class होते हैं सारे क्लास करा दिए जा चुके हैं, फ्री अपलोडेड है ऑन यूट्यूब। ठीक है, आप पीडीएफ के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं 8863884281। तो चलिए दोस्तों, विदाउट टाइम पर बात किए हुए हम लोग क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए, दीर्घ स्वर की संख्या कितनी है, तो या फिर दीर्घ स्वर नागपुरी में दीर्घ स्वर या द्विमात्रिक ध्वनियों की संख्या कितनी होती है, तो 3 होती हैं। नेक्स्ट, इसमें केवल रिवीजन होगा, इसमें कोई डिटेल्स आपको नहीं बताया जाएगा, सिर्फ ये आपका सुपर फास्ट रिवीजन है। अगर डिटेल्स देखना है तो टोटल क्लास करा दिए गए हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। ठीक है, नेक्स्ट थर्ड नंबर प्रश्न है, नागपुरी के निम्नांकित विस्मयादि बोधक शब्दों में लुप्त की संभावना किस पर बनती है? जो लुप्त है उसकी संभावना किस पर बनती है? तो ये जो बनती है ये ओहरे बनती है। ठीक है, क्या चीज़ पर? ओहरे, विस्मयादि बोधक। 4 नंबर प्रश्न है, नागपुरी वर्णमाला के निम्नांकित स्वर ध्वनियों में कौन ध्वनि समूह सबसे अधिक विवृत है? है ना, सबसे अधिक ध्वनि कौन विवृत है? तो ये जो है आ और ए। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न, फिफ्थ नंबर प्रश्न है, नागपुरी वर्णमाला के निम्नांकित स्वर ध्वनियों में कौन ध्वनि समूह सबसे कम विवृत है? ना, सबसे कम विवृत का बात हो रहा है, तो ये जो है उ, यानी छोटी उ और बड़ी उ दोनों के बारे में। नेक्स्ट, नागपुरी भाषा की वर्णमाला में कंठ्य ध्वनियों की संख्या कितनी है? कंठ्य जो कंठ से ध्वनि बोली जाती है उसकी संख्या कितनी है? 7 है। कितनी? 7। नेक्स्ट 7 नंबर प्रश्न है, नागपुरी वर्णमाला में तालव्य ध्वनि कितनी है? तालव्य, ठीक है, जो तालु से बोला जाता है तो उसकी ध्वनि कितनी है? तो ये है 7 नंबर का ए, यानी कि ऑप्शन नंबर ए 6 है, है ना, जो तालु से बोला जाता है वह 6 है। नेक्स्ट प्रश्न, 8 नंबर प्रश्न, नागपुरी वर्णमाला में मूर्धन्य ध्वनियों की कुल संख्या कितना है? जो मूर्धा के द्वारा बोला जाता है तो उसकी संख्या कितनी है? देख लीजिए, उसकी संख्या कितनी है? ऑप्शन नंबर सी 5 है। नेक्स्ट 9 नंबर प्रश्न, नागपुरी वर्णमाला में दंत्य ध्वनियों की संख्या कितनी है? नागपुरी वर्णमाला में दंत्य ध्वनियों की संख्या कितनी है? 7 है। कितनी है? 7 है। नेक्स्ट ओट्स, नागपुरी में 10 नंबर प्रश्न बोल रहा है, नागपुरी में ओठस्य, ठीक है, ध्वनियों की कुल संख्या कितनी है? जो होठ के द्वारा बोला जाता है उसकी संख्या कितनी है? 7 है। ठीक है, नेक्स्ट चलिए 11 नंबर प्रश्न, नागपुरी भाषा वर्णमाला में अनुनासिक वर्णों की कुल संख्या कितनी है? अनुनासिक जो लास्ट में आते हैं और नाक का ज़्यादा उसमें सहायता होती है बोलने में, तो वो जो है ऑप्शन नंबर बी 3 है, ठीक है। और कौन कौन से हैं सारे चीज़ बता दिए गए हैं, ठीक है। जो सेट बताए गए हैं डिटेल्स में उसके बारे में भी बता दिया गया है। इसमें केवल आपका रिवीजन है, क्वेश्चंस, ओनली क्वेश्चंस, ठीक है। 12 नंबर प्रश्न है, नागपुरी वर्णमाला में प्रसृत यानी कि फैली हुई ध्वनियों की संख्या कितनी है नागपुरी वर्णमाला में? तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा 2। 13 नंबर प्रश्न है, नागपुरी भाषा की वर्णमाला में वर्तुल ध्वनियों की कुल संख्या कितनी होती है? तो वर्तुल ध्वनि जो है क्या होती है इसके बारे में फुल डिटेल्स आपको बता दिया गया है। आप अगर क्लास नहीं देखे हैं नागपुरी व्याकरण और नागपुरी व्याकरण का सेट दोनों का 5-5 घंटे का क्लास है, वो देख लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट, हाँ, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 4 हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, नागपुरी वर्णमाला में अर्ध प्रसृत ध्वनियों की संख्या कितनी है? तो अर्ध प्रसृत ध्वनियों की संख्या 1 है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। 15 नंबर प्रश्न है, नागपुरी वर्णमाला की व्याप्त वर्तुल ध्वनि कौन सी है? तो कौन सी है वर्तुल ध्वनि? आ। क्या है? वर्तुल ध्वनि आ। नेक्स्ट 16 नंबर प्रश्न है, नागपुरी वर्णमाला की संकुचित वर्णों का समूह, संकुचित जो बोलने के लिए होठ को या मुंह को संकुचित करना पड़ता है वो कौन सा है? ऊ। देखिए पूरा मुंह को ही संकुचित, मतलब कि संकुचित, ठीक है, अपनी ओर की मोड़ना पड़ रहा है मुंह को। देखिए ऊ ऊ बोलकर देखिए आपका सारा होठ एक जगह आ जाएगा, गोल बन जाएगा, ठीक है ना। तो संकुचित कहने का मतलब वही है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम। 17 नंबर प्रश्न, नागपुरी भाषा वर्णमाला में अर्धस्वरों की संख्या कितनी है? अर्धस्वरों की संख्या कितनी है? तो 4 है, ऑप्शन नंबर बी। चलिए दोस्तों, तो नेक्स्ट प्रश्न है 18 नंबर प्रश्न, निम्नांकित वर्ण समूहों में कौन सा वर्ण समूह केवल अघोष ध्वनियों का है? तो सबसे पहले मैं बता दूं कि अघोष का कोड क्या होता है, ठीक है। तो अघोष का कोड हम लोग जान लेते हैं 1 और 2 होता है। तो देख लीजिए 1 और 2 किस में समूह आ रहा है, तो ये ऑप्शन नंबर सी है, क च ट में आ रहा है, यानी कि 1 सिर्फ है तो 1 का समूह है, अघोष का समूह है। नेक्स्ट नंबर प्रश्न है 19 नंबर प्रश्न, निम्नांकित वर्ण समूहों में कौन सा वर्ण समूह केवल घोष ध्वनियों का है? तो घोष का जो कोड होता है वह क्या है? घोष या फिर सघोष दोनों एक ही को कहा जाता है। तो इसका कोड जो है 2 और 4 होता है, ठीक है, 2 और 4 होता है। तो 19 का जो है आंसर क्या हो जाएगा, देख लीजिए 2 और 4 कौन सा है, ठीक है ना, 2 और 4 का समूह कौन सा है ये आप लोग जल्दी बताइए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। 20 नंबर प्रश्न है, निम्नांकित वर्ण समूहों में कौन सा वर्ण समूह अल्प प्राण ध्वनियों का है? तो अल्प प्राण ध्वनियों का जो है कौन सा है, तो देख लीजिए समूह में से, तो ये देखिए ऑप्शन नंबर सी क च ट। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि अल्प प्राण का जो कोड होता है कितना होता है, क्या होता है, 1 और 3 होता है। क्या होता है, 1 और 3 अल्प प्राण का कोड, याद रखिएगा। नेक्स्ट निम्नांकित वर्ण समूह बोल रहा है, इसीलिए कोई एक भी मिले तो आप उसको आंसर लगा कर आइएगा, ठीक है। कौन सा समूह केवल महाप्राण है? तो महाप्राण का जो कोड होता है वह क्या है? 2 और 4 होता है। तो 2 और 4 जो है कोड, इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। देख लीजिए 2, इसमें केवल 2 का ही ये ग्रुप है। जब क के बाद ख आता है तो दूसरा नंबर पर है, च के बाद छ आता है तो दूसरा नंबर पर है, त के बाद थ आता है तो दूसरा नंबर के, और फ प फ, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। रे बिंदु, तो 22 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित वर्ण समूहों में कौन वर्ण समूह केवल स्पर्श वर्णों का है? स्पर्श वर्णों का है, ठीक है। तो देख लीजिए कि स्पर्श वर्ण निम्नलिखित में से कौन से हैं, तो इसका जो है सही आंसर हो जाएगा क ख ग घ, ठीक है। अगर च छ ज झ पूरा रहता तो ये भी रहता, ठीक है। तो ये स्पर्श ध्वनियों की कुल संख्या क्या है, ये देख लीजिए यहाँ क ख ग घ है। नेक्स्ट 23 नंबर प्रश्न है, निम्नांकित समूहों में कौन केवल कंठव्य ध्वनियों का है, जो कंठ से बोला जाता है? तो कंठ से कौन बोला जा रहा है भाई? देख लीजिए अ आ ख ह, ठीक है। आप बोलकर देखिए समझ में आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। 24 नंबर प्रश्न है, निम्नांकित वर्ण समूह में कौन से वर्ण समूह केवल तालव्य, जो तालु से बोला जाता है, तालव्य, तालव्य वर्ण है, ठीक है ना। तो कौन सा है? 24 नंबर का जो आंसर हो जाएगा ई, तालु से बोला जाता है ई य आ, ठीक है, छ, तो ये आने बोला जाता है, लेकिन ई ई ये तालु से बोला जा रहा है, इसलिए अगर 2-3 भी मिल जाए तो उसमें लगा देना है। नीचे 25 नंबर प्रश्न है, नीचे अंकित वर्ण समूह में कौन वर्ण समूह केवल मूर्धन्य ध्वनियों का है, है ना, मूर्धन्य ध्वनियों का है, तो इसका आंसर हो जाएगा ट ठ ड, इसमें मूर्धन्य ध्वनि आते हैं, ठीक है, मूर्धा से, इसीलिए तो हम लोग मूर्धन्य न बोलते थे, ठीक है। नेक्स्ट 26 नंबर प्रश्न है, नीचे में अंकित वर्ण समूह में कौन वर्ण समूह केवल ओठ से ध्वनियों का है, जो होठ से बोला जाता है, तो ये प फ ब भ म होठ से बोला जा रहा है। 27 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित वर्ण समूहों में कौन वर्ण समूह केवल दंत्य ध्वनियों का है, जो दांत से बोला जाता है, तो ऑप्शन नंबर बी त ल स द, है ना, ये वाला हो जाएगा। 28 नंबर प्रश्न है, निम्नांकित वर्ण समूहों में नासकीय जो नाक की सहायता से बोला जाता है, तो नाक की सहायता से निम्नलिखित में से कौन सी ध्वनि बोले जाते हैं? ये बहुत ही इजी प्रश्न है, ये आप खुद से बोल बोल कर आप चेक कर सकते हो। तो इसमें जो सही आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी न म अंग, ठीक है, नाक की सहायता ले, लेना पड़ रहा है, ठीक है। 29 नंबर प्रश्न है, निम्नांकित शब्द समूहों में कौन सा समूह केवल विशेषण शब्दों का है? तो देख लीजिए कि विशेषण शब्दों का कौन सा है, बहुत इजी इजी प्रश्न है। तो जुठाल, चेठगर, जैबरा, लुइरगर। चेठगर बहुत बार प्रश्न में पूछ दिया है, इसलिए यह बी भी आई है, ठीक है, अवश्य देखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है 30 नंबर प्रश्न, निम्नांकित शब्द समूहों में कौन सा समूह केवल संज्ञा शब्दों का है? तो केवल संज्ञा जो समूह का है इसमें सही आंसर कौन सा हो जाएगा? घेंघा, शरीर, टीपा, छुआ, ठीक है। नेक्स्ट 31 नंबर प्रश्न क्या कहता है, जब क्रिया का लिंग, वचन और पुरुष कर्ता के अनुसार हो तो वह वाक्य क्या होता है?
लिंग, वचन और पुरुष कर्ता के अनुसार हो तो उसे क्या कहा जाता है? तो कर्तृवाच्य कहा जाता है। नेक्स्ट, ये बच्चों का खेल है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। जब क्रिया का लिंग, वचन और पुरुष कर्म कर अनुसार होता है तो कर्मवाच्य कहलाता है। ठीक है, 33 नंबर प्रश्न क्या कहता है दोस्तों, और वीडियो कैसा लग रहा है ये भी आप कमेंट सेक्शन में कर दीजिएगा और जितना हो सके अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर कीजिएगा, बिकॉज आप लोग के लिए फ्री अपलोडेड है nagpuri classes। सभी लोग पेड कोर्सेज, पेड कोर्सेज, सभी लोग पैसा ही पैसा ठग रहे हैं, लेकिन आप लोग के लिए फ्री अपलोडेड कर दिया गया यूट्यूब पर, आपको कोई फी नहीं लग रहे हैं। आप टोटल वीडियो देख लीजिए, कोई भी नागपुरी का क्लास कीजिए, आप एकदम अच्छा मार्क्स लाइएगा नागपुरी में, आपको कोई नहीं रोक सकता है। और हाँ, नागपुरी लोक साहित्य, नागपुरी लोक संगीत का जो पूरे बुक का, दोनों बुक का एक ही बुक में निचोड़ आ रहा है और उसके साथ कम से कम तो 3000 प्रश्न होंगे, 2 से 3000, ठीक है, उसके बीच में प्रश्न होंगे, वन लाइनर और भी पूरे बुक का निचोड़ उसमें आएगा, जिसमें वन लाइनर mcq सारा बुक का होगा। नागपुरी लोक साहित्य और नागपुरी लोक संगीत, नागपुरी लोक साहित्य जो भुवनेश्वर अनुज के द्वारा लिखा गया है और लोक संगीत जो गिरधारी राम गोंजू के द्वारा लिखा गया है। आप jpsc का प्रिपरेशन कीजिए या कोई भी झारखंड के कोई भी एग्जाम का, अगर आपका लैंग्वेज पेपर नागपुरी हो तो वो अवश्य आपको पढ़ना ही होगा, बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। 33 नंबर प्रश्न है, जब वाक्य की क्रिया हमेशा पुल्लिंग और एक वचन और अन्य पुरुष में होती है तो वह वाक्य होता है, तो वह वाक्य कौन सा होता है, है ना, तो वह वाक्य जो होता है भाववाच्य होता है। ठीक है, विशेषण शब्द विशेषता बताता है, किसका विशेषता बताता है विशेषण शब्द? तो ये दोनों संज्ञा और सर्वनाम दोनों का विशेषता बताता है। नेक्स्ट, विशेषण शब्द इसमें इनमें से किसकी विशेषता नहीं बताता है? तो विशेषण किसकी विशेषता नहीं बताता है? तो ये क्रिया विशेषण की विशेषता नहीं बताती है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। 36 नंबर प्रश्न क्या कहता है, उकर घोड़ करिया है, है ना, उकर घोड़ा करिया है, वाक्य में करिया कौन शब्द है? तो यह जो है कौन सा विशेषण है, जल्दी बताइए। करिया, ठीक है, जो करिया है यहाँ कौन सा विशेषण, गुणवाचक विशेषण बता रहा है कि घोड़ा जो है काला है उसका रंग। ठीक है, उकर घोड़ा करिया नहीं है, वाक्य में उकर शब्द कार्य करेला, तो उकर जो शब्द है वह किस प्रकार के काम करता है? तो सर्वनामिक विशेषण का जो सार्वनामिक विशेषण होता है, ठीक है, ई उ वे ये सब यूज होता है उसमें, तो ये है। ठीक है, 38 नंबर प्रश्न है, सोहन द्वारा मोहन मारल गेलक वाक्य में मतलब ये कौन सा वाक्य है? ठीक है, तो ये ऑप्शन नंबर सी कर्म किया, किया करवाया जा रहा है। ठीक है, 39 नंबर प्रश्न है, उकर से भात खाइल नहीं गेलक वाक्य है, तो किस प्रकार का वाक्य है? यह सी भाववाच्य का है। ठीक है, 40 नंबर प्रश्न, पापी आदमी भोइक भोइक के मोरेला, ठीक है, वाक्य में पापी शब्द विशेषण के कौन भेद का है? तो ये बताइए कौन भेद का है।
ठीक है, तो ये जो हो जाएगा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए गुणवाचक विशेषण का। नेक्स्ट 41 नंबर प्रश्न, हमर ठन चार गो कमला लेम्बू आहे, वाक्य में चार गो कौन विशेषण हके? तो यह जो है कौन सा है? परिमाणवाचक या फिर संख्यावाचक या गुणवाचक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी संख्यावाचक विशेषण। नेक्स्ट प्रश्न 42 नंबर प्रश्न है, दुई केजी आटा कीन के लालमो में दुई केजी का हके? तो यह जो है यह क्या है? ऑप्शन नंबर सी परिमाणवाचक है, क्योंकि परिमाण में तोला जाता है, गुण में किसी का विशेषता हानि बताया जाता है। ठीक है, संख्या में किसी भी, किसी का भी संख्या उसमें विवरण विस्तरण किया जाता है, विस्तृत किया जाता है। ठीक है, 43 नंबर प्रश्न है, सांझ बेरा गरु छगरी सब घर आई जाला, वाक्य में सांझ शब्द कौन विशेषण हके? तो सांझ जो शब्द है विशेषण है, यह कौन सा विशेषण है? तो गुणवाचक विशेषण है। 44 नंबर प्रश्न है, क्रिया विशेषण किसी वाक्य में विशेषता बताता है, तो किसकी विशेषता बताता है क्रिया विशेषण? तो ये इन सब की, यानी कि क्रिया विशेषण, क्रिया विशेषण सबकी तीनों की। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न 45 नंबर प्रश्न है, निम्नांकित शब्द समूहों में कौन समूह केवल ठाव यानी कि स्थानवाचक क्रिया विशेषण का है? तो देख लीजिए एग्जाम्पल कौन स्थानवाचक क्रिया विशेषण का है, जगह का। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर जो बी है, हिया हुआ नीचे आगे हिंदे हुंदे। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न को चलते हैं, 46 नंबर प्रश्न है, बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्न कराए जा रहे हैं, ध्यान से देखेंगे, वीडियो को स्किप ना करेंगे। निम्नांकित शब्द समूहों में कौन शब्द समूह केवल कालवाचक क्रिया विशेषण का है? कालवाचक क्रिया विशेषण ना, समय का बात हो रहा है, तो रोज दिन, करवन, पहले, पल भर, आइज, तो काल मतलब समय का बोध होता है। 47 नंबर प्रश्न है, निम्नांकित शब्द समूहों में कौन सा शब्द समूह केवल रीतिवाचक क्रिया विशेषण का है? तो कौन रीतिवाचक क्रिया विशेषण का है? तो देख लीजिए, अचका, धीरे धीरे, जोर से, शायद, बेरतरी, इस प्रकार के जितने भी आते हैं वह रीतिवाचक क्रिया विशेषण में आते हैं। निम्नांकित शब्द समूहों में कौन शब्द समूह परिमाणवाचक विशेषण है जिसे हम तौल सकते हैं या कर सकते हैं? ठीक है, तो वो कौन से है? काटेक, तनिसुन, उतना, ढेर, ज़्यादा, ये सब क्या है? परिमाणवाचक। अचका शब्द किस प्रकार का विशेषण है? अचका जो है अचानक से, अचका वाला अचानक से, देन रीतिवाचक क्रिया विशेषण है। ठीक है, कटिक शब्द, कटिक मतलब तनिसुन, तो ये परिमाण यानी परिमाण में ज़्यादा बड़, ज़्यादा कम, बेसी, तनिसुन, ये सब आता है परिमाणवाचक में। ठीक है, तो ये कटिक शब्द जो है कौन से है? तो ये ऑप्शन नंबर डी परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। बिहा में कन्या के पियर लुगा पिंधाल जाइला, वाक्य में पियर का है, तो ये गुण बता रहा है। तो पियर क्या बता रहा है? गुण बता रहा है लुगा का। लुगा यानी ये जो पर्यायवाची शब्द है साड़ी का, जिसे हम लोग हिंदी में साड़ी बोलते हैं, लुगा फाटा भी बोला जाता है नागपुरी में। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न 52 नंबर प्रश्न, तीन गो छुआ मन आइज स्कूल नहीं जात रहे, तो इस वाक्य में आइज कौन सा क्रिया विशेषण है? आइज, आइज का बात हो रहा है, यहाँ देख लीजिए स्थान का बात हो रहा है, तो देख लीजिए यहाँ कौन सा आइज यानी कि समय, आइज, काइल, परसों, है ना, किस, तो स्थान, ये स्थान नहीं काल यानी कि समय का बोध करा रहा है, तो ऑप्शन नंबर इसका 20 सही हो जाएगा। 53 नंबर प्रश्न है, तिरपन नंबर प्रश्न क्या कहता है? संज्ञा नाम है, तो संज्ञा किसका? वस्तु, व्यक्ति, स्थान तीनों का, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा। ठीक है, चौवन नंबर प्रश्न है, ऋग्वेद सबसे पुराना वेद हके। ऋग्वेद सबसे पुराना वेद हके वाक्य में ऋग्वेद कौन संज्ञा हके? जो ऋग्वेद है कौन सा संज्ञा है? तो व्यक्तिवाचक संज्ञा है। एक सौ पचपन नंबर प्रश्न है, धांगर बीमार पड़ गेलक वाक्य में धांगर कौन संज्ञा हके? है ना, वाक्य में धांगर कौन संज्ञा हके? तो ऑप्शन नंबर सी जातिवाचक संज्ञा हके। छप्पन नंबर प्रश्न है, भलाई करेक सीखा वाक्य में भलाई का हके? तो भलाई जो हके वह है भाववाचक संज्ञा। नेक्स्ट संतावन नंबर प्रश्न, क्लास में मास्टर पढ़ाई ला वाक्य में क्लास कौन संज्ञा हके? तो क्लास जो है कौन सा है, उसमें समूह का बोध होता है या द्रव्य का? तो जल्दी बताइए। तो क्लास को तोला नहीं जा सकता है, क्लास यह क्या है? समूहवाचक है, क्लास में बहुत सारे लड़के रहते हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका सही आंसर। नेक्स्ट, माटी तेल महरंग हुई गेलक वाक्य में माटी तेल कौन संज्ञा हके? तो यह कौन सा है? तो यह द्रव्यवाचक, एक लीटर दो लीटर हम लोग नाप सकते हैं। निम्नांकित शब्द समूहों में कौन सा समूह केवल जातिवाचक है कई? तो जातिवाचक जो एक चीज के बोलने पर पूरे जात का बोध होखेला होवेला उके का कहल जाइला? तो उके जो कहल जाइला जातिवाचक संज्ञा कहल जाइला। जैसे कि गोतिया, छुआ, ढोंगरी, यह सब क्या कहा जा रहा है? जाति, यानी छुआ यानी कि सभी बच्चा लोग आ गया। ठीक है, गोतिया यानी कि बहुत सारे उसमें लोग आते हैं, पूरा गोतिया का ही बोध हो गया है। ठीक है, तो उनसठ का ए हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सही आंसर। नेक्स्ट, थोड़ा सा पेन चेंज कर लेते हैं। नेक्स्ट साठ नंबर प्रश्न है, निम्नांकित शब्द समूहों में कौन सा समूह केवल भाववाचक संज्ञाओं का है? तो भाववाचक संज्ञाओं का कौन सा है? ऑप्शन नंबर सी ढांगा बुद पढ़ाए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। इकसठ नंबर प्रश्न है, निम्नांकित शब्द समूहों में कौन सा शब्द समूह केवल द्रव्यवाचक संज्ञा का है? तो कौन सा शब्द समूह केवल द्रव्यवाचक संज्ञा का है? तो ऑप्शन नंबर बी दूध चांदी पखन। ठीक है, पखन मतलब होता है पत्थर। नेक्स्ट, गुरु शब्द कर स्त्रीलिंग का होला? तो गुरुवाइन, गुरुवानी या फिर गुरुवाइन क्या होता है जल्दी बताइए। तो option number C, option number C इसका हो जाएगा गुरुवाइन। बाबू शब्द कर स्त्रीलिंग, स्त्रीलिंग क्या होगा? तो बाबू शब्द का जो है नागपुरी में क्या हो जाएगा? स्त्रीलिंग ऑप्शन नंबर बी बबुआइन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बबुआइन। नेक्स्ट, बढ़ी शब्द कर स्त्रीलिंग का होगा, है ना। ये जो क्लास जो आपको सेट कराया जा रहा है टोटल कम से कम पंद्रह सौ सेट होंगे और आपका जो है मैराथन क्लास भी आने वाला है पंद्रह सौ क्वेश्चंस का सेट। अगर वो आपको चाहिए तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बोलेंगे कि यस पंद्रह सौ क्वेश्चंस का सर मैराथन क्लास आना चाहिए, ये आपको कमेंट सेक्शन में करना है। ठीक है, तो चौंसठ नंबर प्रश्न जो है, बढ़ी शब्द जो है, बढ़ी शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा? तो बड़ी शब्द का जो स्त्रीलिंग होगा ऑप्शन नंबर बी बढ़ियाइन हो जाएगा। नेक्स्ट, महतो शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा? तो ये जो है 65 नंबर प्रश्न है, ऑप्शन नंबर बी महत्वाइन हो जाएगा। दोना शब्द कर स्त्रीलिंग क्या होगा? ये आप VVI है, ये आप रट लीजिएगा दोना शब्द का, ठीक है। तो दोना शब्द का जो, जो हो जाएगा आंसर ऑप्शन नंबर सी टुपली हो जाएगा। क्या हो जाएगा? टुपली होगा। दुई छगरी, दुई छगरी शब्द कर बहुवचन का होखेला? तो दुई छगरी शब्द वचन तो दुई मुड़ी, दुई मुड़ छगरी, ठीक है। 68 नंबर प्रश्न, मोए घर जात हो वाक्य में मोए कौन सर्वनाम हके? तो मोए जो है कौन सर्वनाम हके? व्यक्तिवाचक सर्वनाम हके, ठीक है। रौरे नहाए के घर आवा वाक्य में रौरे मन सर्वनाम कौन सा सर्वनाम है के? तो यह जो है कौन सा है? रौरे मन, ठीक है। रौरे मन का बात हो रहा है तो यह कौन सा है? व्यक्तिवाचक, ठीक है। नेक्स्ट 70 नंबर प्रश्न, ऊ स्कूल जाए है वाक्य में ऊ कौन सर्वनाम है के? ऊ, ठीक है। तो ऊ जो है स्कूल जाए है तो ये व्यक्तिवाचक संज्ञा है के सर्वनाम है के, ठीक है। 71 नंबर प्रश्न है, ऊ सोहन कर बाप हके, ऊ कौन सा सर्वनाम है? ऊ सोहन कर बाप हके, तो यह निश्चयवाचक है कि ओहे जो है श्रवण के बाप है कहीं, ठीक है। नेक्स्ट, ई मुर्गी कर अंडा हके, जो ई, ई किस प्रकार का सर्वनाम है? तो यह निश्चय हो रहा है कि वह मुर्गी का ही अंडा है, यह निश्चित कर रहा है। 73 नंबर प्रश्न है, हिया केव आय होबे वाक्य में केव कौन सर्वनाम हके? तो केव जो है यहाँ अनिश्चयवाचक सर्वनाम है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। 74 नंबर, जे सुतेला उ खोवेला वाक्य में जे डैश कौन सर्वनाम हके? तो जे सुतेला उ खोवेला में जे और उ जो है कौन सा सर्वनाम है के? तो यह संबंधवाचक सर्वनाम है के, है ना। ये संबंध जो दोनों शब्द को जोड़ने का काम कर रहा है, यानी कि संबंध बनाने का काम कर रहा है, इसलिए हम लोग संबंधवाचक सर्वनाम कह सकते हैं इसको, ठीक है। डिटेल्स देना नहीं चाहते उसके बाद भी मतलब मुंह से बोला जाता है, ठीक है। तो हो सकता है इसमें केवल क्वेश्चंस का रिवीजन होगा, नहीं तो आपका ज़्यादा ये केवल रिवीजन्स है, ओके। इसमें डिटेल्स नहीं जाया जाएगा, डिटेल्स वाले सारे क्लास करा दिए गए हैं और भी जितने क्लास आएंगे वो भी करा दिए जाएंगे। 75 नंबर है, के घर आलक में किस प्रकार का सर्वनाम है? के घर आलक में किस प्रकार का सर्वनाम है? तो ऑप्शन नंबर बी व्यक्तिवाचक सर्वनाम। 76 नंबर प्रश्न है, मोय अपन काम करता है, मोय अपन काम करत हूँ, ये, ये गलत है, हो आपन कौन सर्वनाम है के? तो आपन, ठीक है, तो ये निजवाचक सर्वनाम है के। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। निम्नांकित सर्वनाम समूहों में कौन समूह केवल व्यक्तिवाचक का है? तो देख लीजिए निम्न में से कौन सा समूह ऐसा जो केवल व्यक्तिवाचक का ही है? तो 77 का जो बी हो जाएगा, उ, तोय, हमिन, रौरे, ठीक है, इस प्रकार के जो होते हैं। निम्नांकित शब्द समूहों में से कौन शब्द समूह केवल निश्चयवाचक सर्वनाम का है? तो निश्चयवाचक सर्वनाम का कौन सा समूह है? तो ऑप्शन नंबर बी देख लीजिए, ई उ ओकर इकर, ठीक है। नेक्स्ट 79 नंबर प्रश्न है, निम्न लिखित शब्द समूहों में कौन सा शब्द समूह केवल प्रश्नवाचक का है? केवल जो प्रश्न पूछता, पूछा जाता है वो कैसे है, ठीक है। तो मतलब कौन सा शब्द है, कौन सा समूह शब्द है? तो ऑप्शन नंबर बी के, का, कने, ये सब क्वेश्चन पूछने वाले वर्ड हैं। 80 नंबर प्रश्न है, हमारे मन कर अर्थ है, तो हमारे मन कर जो अर्थ होएला वो का होएला? हम लोग। क्या होता है? हम लोग। नेक्स्ट 81 नंबर प्रश्न है, अपने मन का अर्थ क्या है? अपने मन का जो अर्थ है ऑप्शन नंबर सी आप, ठीक है। नेक्स्ट ऊ मन कर अर्थ का होएला? ऊ मन कर अर्थ का होएला? वे सब, वे लोग, ठीक है। 83 नंबर प्रश्न है, निम्नांकित दो स्तंभों में प्रस्तुत सर्वनामों अपने अपने वर्ग से जोड़े, ठीक है। तो जोड़ने का है जो, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा ये आपको बताने हैं, है ना, ये आपको बताने हैं। तो देख लीजिए यहाँ हो जाएगा जो ए का है, ए का है वह क्या हो जाएगा? 4 होगा। ए का, ए का जो है क्या हो जाएगा? 4 होगा, ठीक है। ये वाला ऑप्शन नंबर ए सही है। बी का 3 और सी का 2, डी का मतलब जस्ट अपोजिट होते आ रहा है। जैसे देखिए यहाँ देख लीजिए, ए का, ठीक है, ए का जो है क्या हो जाए? तोय मोय, ठीक है, तोय मोय। ए का 4, बी का 3, ठीक है, सी का 2 और डी का ई ओ, ठीक है। तो इस प्रकार से है इसका आंसर। 84 नंबर प्रश्न, मोय जाओना का अर्थ क्या होता है? मोय जाओना है ना, इसका कि मैं क्या, मैं जाता हूँ, इसका क्या हो जाएगा? मैं जाता हूँ। नेक्स्ट 85 नंबर प्रश्न, छुआ मन प्रार्थना करैना वर्तमान काल के किस भेद के वाक्य है? छुआ मन प्रार्थना करैना, इसका मतलब जो है यह कौन से काल का सेंटेंस बता, बताया जा रहा है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो ये सामान्य वर्तमान काल का है। गाय घास खाइला वर्तमान काल के किस भेद का वाक्य है? गाय घास खाइला, तो ये सामान्य वर्तमान काल के है। माय खाना बनाते वाक्य में कौन से काल में आता है ये? तो ऑप्शन नंबर बी अपूर्ण वर्तमान, वर्तमान काल, ठीक है। 88 नंबर प्रश्न है, मास्टर एखन पढ़ात होबे वर्तमान काल के किस भेद में है? तो मास्टर एखन पढ़ात होबे, तो ये जो है ऑप्शन नंबर ए संदिग्ध, शायद मास्टर एखन पढ़ात होबे, मतलब शायद पढ़ा रहे होंगे मास्टर अभी, इस प्रकार से बोला जाता है। 79 नंबर प्रश्न है, नवासी सॉरी नवासी नंबर 89 नंबर प्रश्न है, ऑफिस नी खुल होवी वाक्य वर्तमान काल के किस भेद का है? जो वाक्य है वर्तमान काल के किस भेद का है? तो ऑप्शन नंबर ए सामान्य वर्तमान काल। नेक्स्ट 90 नंबर प्रश्न, ऊ गाना सुनालक भूतकाल के किस भेद में है? ऊ गाना सुनालक भूतकाल के किस भेद में है? तो यह बताइए कि भूतकाल के यह किस भेद में है? ऑप्शन नंबर बी सामान्य भूतकाल। नेक्स्ट, मोय गाड़ू से आए हूँ वाक्य में भूतकाल के किस, किस प्रकार के भूतकाल का भेद है ये? ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए आसन्न भूतकाल। आसन्न भूतकाल में क्या होता है? जो काम तुरंत तुरंत खत्म हुआ है, जो काम तुरंत तुरंत खत्म हुआ है, मतलब जल्द ही खत्म हुआ है, उसे आसन्न भूतकाल में। जैसे कि मोए गाड़ी से आए हो, मतलब वो अभी अभी ही आया है गाड़ी से, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। 92 नंबर प्रश्न है, राम राम रावण के मार रहे वाक्य में भूतकाल के कौन भेद का है? तो किस प्रकार के भूतकाल है ये? तो ये है ऑप्शन नंबर ये कि राम जो है रावण के मार ही चुके हैं पहले, ये पूर्ण हो चुका है काम, ठीक है, तो पूर्ण भूतकाल। जमीन धान रोपत रहें, जनी मन धान रोपत रहे वाक्य में भूतकाल के किस भेद? तो वो काम हो रहा था, ठीक है, जो काम हो रहा था उसे क्या कहेंगे? तो अपूर्ण, अभी काम पूरा नहीं हुआ है, हो रहा था, ठीक है। जनी मन धान रोपत रहे मतलब कि रोप रहे थे, ठीक है। नेक्स्ट, ऊ पढ़तक होले पास हो जातक वाक्य में भूतकाल किस भेद में है? तो देख लीजिए कि ऐसा होता तो वैसा हो जाता, ठीक है। अगर इस प्रकार से प्रश्न पूछे तो आप समझ जाइएगा वो हेतु हेतु मत भूतकाल है, वर्तमान काल है, इसी प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं। ऐसा करते तो वैसा हो जाता, इस प्रकार से अगर प्रश्न आएंगे तो वो हेतु हेतु मद ही कहलाते हैं, ठीक है। स्वीटी दिल्ली पहुंच जाए होई वाक्य में भूतकाल के किस भेद का है? ठीक है, तो किस काल का है ये? संदिग्ध, संदिग्ध भूतकाल का है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। छियानवे नंबर प्रश्न है, मोय परीक्षा देमु वाक्य भविष्य काल के हैं, तो कौन से हैं? ऑप्शन नंबर ए सामान्य भविष्य काल, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न संतानवे नंबर प्रश्न, शायद काइल चिट्ठी आवी भविष्य काल के किस भेद में है यह? तो यह जो है ऑप्शन नंबर बी संभाव्य भविष्य काल होगा, ठीक है। अंठानवे नंबर प्रश्न है, रहई शब्द का अर्थ क्या होगा? रहई शब्द का जो अर्थ है क्या होता है? तो ऑप्शन नंबर सी थे हो जाएगा, ठीक है। 99 नंबर प्रश्न है, पढ़े शब्द का अर्थ क्या होता है? तो पढ़े शब्द का जो अर्थ होता है पढ़ना, यह क्रिया है, ठीक है। 100 नंबर और लास्ट प्रश्न है, नागपुरी की सामान्य क्रिया बनाने के लिए धातु में जोड़ा जाता है, जैसे हिंदी क्रिया धातु में ना जोड़ा जाता है, ठीक है। तो नागपुरी में क्या जोड़ा जाता है जल्दी बताइए। तो जाए, खाए, पिए, तो इस प्रकार से जोड़े जाते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर अपने दोस्तों के पास शेयर करें और जल्दी सक्सेस होना है तो nagpuri class को ज्वाइन करें, ad Jharkhand classes को। और अभी तक आप लोगों ने नागपुरी लोक साहित्य और लोक संगीत का वीडियो नहीं देखा है तो सारे क्लास करा दिए गए हैं। टोटल jssc cgl का पूरा पैकेज है, साढ़े 10 घंटा का क्लास, वो आप जरूर देख लीजिएगा। धन्यवाद वॉचिंग फॉर this video.